बेंगाबाद के एक हत्याकांड मामले में गिरफ्तार व्यक्ति को निर्दोष बताते हुए मंगलवार को पुलिस लाइन पहुंचकर रंगामाटी के ग्रामीणों ने एस पी को आवेदन सौंपा और न्याय की गुहार लगाई। इस क्रम में बेंगाबाद कांड संख्या एक सौ अस्सी बटा दो हजार बीस में गिरफ्तार गोपाल मुर्मू और अभियुक्त रामजी किस्कू एवं यूनुस मुर्मू पर लगाए गए आरोप को निराधार बताते हुए एस पी से निष्पक्ष जांच की मांग की गई। इस शिष्टमंडल का नेतृत्व ज्योति सोरेन कर रही थी। वहीं मौके पर काफी संख्या में ग्रामीण उपस्थित हुए। इससे पहले तमाम लोगों ने झंडा मैदान में धरना दिया और बेंगाबाद पुलिस की कार्रवाई पर सवाल खड़ा किया। बताया गया कि कांड के बाद गोपाल मुर्मू को गिरफ्तार किया गया था और पांच दिनों तक थाने में रखकर पूछताछ की गई थी। उस वक्त इसे निर्दोष बताते हुए छोड़ दिया गया था, लेकिन बाद में जब असल मुजरिम गिरफ्तार नहीं हुआ तब पुलिस ने आकर बेगुनाह को गिरफ्तार कर लिया। ग्रामीणों ने पांच सूत्री मांग पत्र के साथ एस पी को यह आवेदन सौंपा और निष्पक्ष कार्रवाई की मांग की।
निर्दोष गोपाल मुर्मू को रिहा करो, निर्दोष को फंसाना बंद करो, निर्दोष को फंसाना बंद करो।
बेंगाबाद थाना कांड संख्या एक सौ अस्सी बीस में सुनील मुर्मू नामक एक व्यक्ति का हत्या हुआ था। उस समय कुमार गौरव, जो कि Giridih के ईमानदार I P S अधिकारी माने जाते थे, उन्होंने जांच किया और गोपाल मुर्मू, यूनुस मुर्मू, राजमणि किस्कू को निर्दोष करार दिया। पाँच दिन तक थाना में रखने के बाद जो है सब निर्दोष करार दिया, उसके बाद जो छोड़ दिया गया। अब है क्या कि मामला ऐसा फंसने लगा कि दोषी व्यक्ति तक आंच नहीं पहुंची है, इसलिए पुनः दो हज़ार इक्कीस में गिरफ्तार कर लिया गया। इनका मांग है कि जो व्यक्ति दोषी है, संदिग्ध है, उसके मोबाइल कॉल का जो है जांच करवाया जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसी मांग को लेके यहाँ आया गया था। दो दिन हम लोग धरना भी किया किए थे, लेकिन उसका कोई सुनवाई नहीं हुआ था। लास्ट में आज पुलिस अधीक्षक के कार्यालय को घेरना पड़ा और यहाँ <laughs> डी एस पी अनिल सिंह जी से वार्ता हुई। उन्होंने आश्वासन दिया कि कल जो है तो हम आप लोग का घर जाएंगे, वहाँ अच्छी तरह से जांच करेंगे।